मा राहील के नाम से ही लगता था कि वो जल दरह लग पाएगी परवर्दिगारा इसकी जुदाई पर मुझे समर्ता फर्मा बाबा जान कनान के लोग आ गए अब क्या फैदा कहां है? वो उस तरफ है जलती करो मेरे साथ आओ मेरे खुदाया सलाम नभी ये खुदा सलाम तेर कर दी बहुत तेर कर दी वो राही थी हाए मेरे खुदा मसाहिब और अंपिया दोनों देरी ना दोस्ते हैं इस किसित के मसाहिब हमारे लिए लए नए नए हम इस मसीवत में भी खुदा की पनाओ मांते हैं तुम यह पीनल लिया हो राही की बहुत तुमको ताजिय प्रेश करती है देख रहे हो बेटा जहाँ तुमने कदम रखा है कार मसाहिसे ज़्यादा कुछ नहीं है कुछ लोग आते हैं चले जाते हैं और शामदेद तुमारे कदम मुबारक इसके कदम नहां मुबारक है नहां मुबारक इसका नाम बिन अनी है नहुससत का बेटा ये मेरी बैंग की मुँट का बाइब बना बस करो अब बस भी करो मौत और जिद्गी किसी और के हाथ में है इसमें बच्छे का क्या खुसूर है बिन अनी नहीं बिन यामीन फर्जन दस्तिरास्त यह अपने बाबा का दस्तिरास होगा तुम कौन हो मेरी जान यूसुफ राहील का बेटा हूँ तो तुम राहील की निशानी हो सबसे पहले तुम से ताजियत करनी चाहिए मेरी मौ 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 परवर्दिगारा राहील की रूख को गरीक रहमत फर्मा आमीन आमीन परवर्दिग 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 किस मुसीबत की घड़ी में तुम्हें और तुम्हारे बाप को सब्रे जमील अता करें पाइक अपपो क्या जन्नक यह से बहतर जगा है हाँ मेरी जान बहतर है तुम अपरी उमर से कहीं ज़्यादा समझधार हो यह बच्ची खुदा तुम्हें सलामत रखे खुदा तुम्हें सलामत रखे मुझे इस बच्ची के खुबसूरा चेहरे और दिलनशीन बातों में जो यह कर रहा है बुदर्गी के असान नजर आ रहे हैं यह अपरी उम्हें के दूसरे बच्चों से कहीं ज़्यादा होश्यार है जो के नाकाबिल यकीन है बस करो बेहन बस करो यूसुप भी अपने दूसरे भायों ही की तरह है उसे मुक्तलिफ नहीं है यूसुप का चेरा और इसकी बाते मेरे लिए दिननशीन हैं मैं चाहती हूँ कि तुम इसकी परवरिश की जिम्मेदारी मुझे सोब दो शायद इस तरह इसकी वाकी कमी को कुछ कम कर सकूँ मैंने अपनी बहन से बादा किया था कि मैं उसके बच्चो को कभी मां की कमी मैसूस ना होने दोंगी अपने दूसरे बच्चो की तरह इंकी भी परृष करूंगी लेकिन तुम अपने इतनी बच्चो के साथ कैसे कर सकोगी यह मुमकिन ही नहीं मैं इजाज़त नहीं दूँगा कि ये लमे भर के लिए भी मेरी निगाओ से दूर हो वो शहर जहां आखरी उम तक रहना है आगे याकूब नहीं काफल आगया आगया याकूब नहीं काफल आगया कि शखादीश कि शखादीश कि शखादीश जयादीश खर भी दो हुआ को जा ऑजका पूम सिरी साथ जा फिए तफलिघ्टों डेंगार थाथ फिए जादा यह तो हुआ को अरिज हुआ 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 हुआ। कर दो कर दो कर दो कर दो केुड़ खुशाम दे नभी खुदा के कदम मुबारक हो हम आपके गम में बराबर की शरीक है आप पर जो मसीबट टूटी हमें उसकी खबर ना थी खुदा आपको सबरे जमील अता करे मौत और जिन्दगी खुदा के हाथ में है और हम इसकी रजा में राजी है खुशाम दी खुशाम दी आप कियामत का बहुत बहुत शुगरिया खुशाम दी खुशाम दी खुशाम दी खुशाम दी ये राहिल का बेटा यूसुप है न खुशाम दी देखो इनका बेटा यूसुप कितना खुबसूरत है बेहन हमारे बाबा इसाख नभी का मकबरा कहा है तुम जानते हो वहीं जा हमारे दादा हजरत अप्राहिम अले सलाम और उनकी जोजा का मकबरा है और हमारी मा रफा के कवर भी वही है पहले में उनकी जियारत और उनकी साथ रहत कहरादा रखता हूँ लिया सबको ख़बर कर दो कि मिलकर वहाँ जाएंगे यहुदा लावी बिसमा जो आमारत मैंने तुम्हारे सुपुर्ट किर्थी बोले आओ हम अपने बाबाई साथ के वजार पर जा रही है ख़दा का दुरूद हो इबराहीम पेखंबर पर ख़दा इबराहीम और इसाथ की अर्वा को शाथ रखे कनान की लोगों की हिदायत और इमान इन्ही की महरबानी से है आखरी लमात में वो आपको देखने के लिए बेकरार थे उन्होंने रिसालत आपकी सुपूर्ट की है और वस्यत फर्माईए कि इबरानियों की हिदायत की जिम्मदारी खुबूल फर्माएं इन पाक तनियत हस्तियों से मदद का खास्तगार हूँ और खुदा से रिसालत की इस अजीम जिम्मदारी की अंजाम दही पर मदद तलब करता हूँ ये कमीज हमारे दादा हजरत इबराहीम की है जो हमारे बाबा इसाख को विरासत में मिली और अब आप इसके वारे से हैं आपकी अरव मजूद्गी में बाबा की ऑलादों में सबसे बड़ी होने की वज़ा से मैं इसकी अमीन थी और अब मैं ये अमानत आपके सुपूर्ट करती हूँ बाबा की वस्यत के मताबिख ये कमीज आपके बाद आने वाले तमाम अंबिया तक पहुचेगी इस कमीज को अबाईर इसालत भी कह सकते हैं मिबारक बाद बेश करते हैं मैं और कनान के लोग आपकी बैद करते हैं और हज़त इसाब के बाद आपको नभी खुदा मानते हैं और आपकी रिसालत की गवाई देते हैं मिबारक बाद बाद देश करते हैं तमारा के ख्याल है ये खमीज बाबा के बाद किसको मिलेगी जाहिर है जो भी सबसे ज्यादा ताकत वर होगा गलती पर हो वो जिसका इमाज सबसे ज्यादा कवी होगा लग जाहिर है जपकी बाद करता ताकत वर होगा जाहिर है जो भी खमेडरी लेज़स बाद दो भी खमेडरी लेज़स बाद करते हैं थो, जो, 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 जो प्रेंड़ें। मुझे भूक लगी है हमें खाना नहीं दोगी मा खाने का क्या होगा बोरा इंतिजार करो क्या बात है आप क्या हुआ खाना क्यों नहीं खा रहे हो यह तो बहुत दम है यूसफ को ज्यादा क्यों दिया चुप चाप अपना खाना खाओ बस करो लिया क्या कर रही हो खुद पर काबू रखो बियामीन को मैं समाल लेती हूँ तुम अपने बच्चों को खाना खिलाओ इतने सारे बच्चों का पालना मुश्किल है लिया हख बजानिब है अपने साथ बेटों और बेटी के साथ रहें के बच्चों का भी दाफ़ा हो गया है मैं फिर कहती हूँ कि मुझे हमेशा ही से साइब औलाद होने की खाश रही लेकिन ये आर्जु कभी पूरी नहो सकी तेरी जिन्दगी अब जादा नहीं रही तेरी ये खाश पूरी कर दो रही के इस बच्चे को मुझे दे दो इतनान रखो मैं इसे अपनी पलकों में छुपाकर रखूंगी देख रहो हो न के लिया वेचारी भी किस कदर मुश्किल में गिर्फदार हो गई है तुम्हें यूसुफ और उसके भाई के मुटालिख को सोचना होगा लेकिन उसकी दूरी को कैसे बरदाश्ट करो अगर दूर ले जाओं तो बरदाश्ट ना करना अगर इसे हर रोज तुमारे पास लेकर ना हूँ तो वापक ले लेना अगर इसकी मुहबत में कमी करूँ तो मुझे मत बख्षना मुझे मौका दो मैं अपनी जिन्देगी के ये आखरी ऐयाम यूसुफ के साथ गुजार लूँ यकिन जानो इस तरह रखूँगी के राहिल की रूफ भी शार रहे और तुमारा दिल भी लेकिन फाइका राहिल से खिये के मेरे वादों का क्या होगा मैंने जो कसम खाई थी कि उसके बच्चों के मा की कमी का ज़रा भी असास नहीं होने दूँगी फाइका तुमारी कसम को अमली जामप पहनाएगी यकिनन वो यूसुफ को उसकी मा से कम अजीज नहीं रखेगी तो में डर है कि मैं बच्चों की द्यात्ती की वज़़ा से यूसुफ का ध्यान नहीं रख पाऊंगी नहीं, बलके मुझे तो खौफ है कि कहीं तुम दूसरे बच्चों को नजर अंदास करके सिर्फ यूसुफ पर तो बच्चों न देने लगो यूसुफ, मेरे बेटी इधा आओ बेटा ये बताओ कि तुम अपनी फुपी फाइका के साथ जाना चाहोगी जी बाबा, फुपो फाइका एक अच्छी मा है मगर तुमारी मा की तरह अच्छी नहीं लेकिन कोशिश करूँगी कि मुझे मैं से तुम्हें उसकी खुश्वुवा है शुकर गुजारू आपकी मैं आपसे वादा करती हूँ कि जहां से जादा इसे अर्दीज रखूँगी और अपने सीरी से लगा कर रखूँगी इससे पहले कि मेरा इरादा बदल जाये से यहां से ले जाओ इसका मतलब है अब हम यूसफ से नहीं मिल पाएंगे यह तुम से किस ने कह दिया फुपी की जान यह हर रोस तुमारे साथ यहां खेलेगा तो क्या हम अभी यूसफ के साथ खेल सकते हैं हाँ हाँ क्यू न recipe अरे तुमारा खाना तुम लोग न अपना खाना ख़त्व नहीं किया ख्याल से कर दो कर दो आज के बाद भेड़े तुम्हारे हवाले है आएंदा में तुम लोगों के साथ नहीं जाओंगा मुझे लोगों के मसायल हल करने है जिसके लिए हम कनान आये हैं ख्याल रखना भेड़ों को कोई खत्रा पेश ना आए घबराये मत बाबा अब हम बच्चे नहीं रहें जानता हूँ जानता हूँ चलो अब जाओ सलाम फुको सलाम मेरी जान सलाम खुदा तुमारा हामी और नासिर बच्चो वो देखो यूसुफ सलाम फुको फायका सलाम मेरी जान यूसुफ का ख्यार रखना हो जी अच्छा सलाम नभी खुदा पर सलाम किसने कहा यतीमी बुरी चीज होती है कितने खुश्रूसमत होते हैं यतीमी अगर यतीम होना इतना ही अच्छा है तो भी सब क्यों नहीं मर जाती शायद तुम्हारे बनने के बाद तुम्हारे बच्चों को भी ज़्यादा तबज़ों मिल जाए नहीं माँ बलहा के कहने का ये मतलब नहीं था पुपी मेरे कहने का मतलब था कि आप काफी अच्छी तरह से यूसुफ की परवरीश कर रही है और इसके लिए एक मेरबन मा की तरह है रहने दो तुम्हारी बातों का मतलब बैं खोब समझते तुम्हारी तुम्हारी को क्या हो गया यानि जरासी मुहपत भी एक बिन मा के बच्चे के लिए तुमसे बरदाश्च रही होती ख्याल रखना बेहन कहीं तुमारी यूसुफ से हच से ज्यादा वाबस्तगी और उसको सजाना सवारना उसके भाईयों में हसत का बीच नबो दे यूसुफ को तुमें सोपने की असल वज़ा भी लिया कि उससे बेंतहा महबत करना ही थी वो न चाहते हैं वो भी यूसुफ और उसके भाईयों के दर्मियान फर्क कर बैठी थी जो तुमारे बेटों में हस्द और कीना का बीच बो रहे हैं वो बला और जुल्फा हैं लिया नहीं खुदा यूसुफ को हासितों और दुश्वनों की शर्फ और बड़ नजरों के नजर से महफूज रखे पता नी क्यों उसके लिए दिल परेशान रहता है परेशानी की कोई भारत नहीं अगर इजाज़त दो तो उसे ले जाओ जानती हूं यूसुफ को फूख लगे होगी यूसुफ? जी आजाओ बेटा चलो चले मेरी जान खुदा हाफेज खुदा हाफेज मा यूसुफ के कपड़े देखे वो फाइका ने इसके लिए सिये है हमारे लिए भी ऐसे कपड़े सियोगी ना मेरा ख्याल है कि कोई और बात है जो बाबा हमारे साथ नहीं आए मसलां कौन सी बात यूसुफ वो यूसुफ के साथ हैना चाहते है मैं ऐसा नहीं समझता वो पैयामबर हैं और उन्हें लोगों के दर्मियान रहकर उनके मासाइल हल करने होते हैं यूसुफ के कपड़े देखे हैं तुमने देखे बहुत खुबसूरत लग रहा था बड़ा खुश खुस्मत है लावी यहुदा चलना नहीं है आ रहे चलो चले यहुदा चलो उसकी अहलत तो और बहतर हो गई है बजायर राहिल की मौत का मस्कम यूसुफ के लिए तो बुरी साबित नहीं हुई कहने को तो तुम भाई हो मगर तुम्हारी बातों से नहीं लगता यह पैनो यहीं रुको तुम जानते हो यह क्या है यह मेरे बापा और तुम्हारे दादाई साखनभी का कमरबंद है मेरी खाश थी कि यह उसे दुम जो कारे रिसालत को जारी रखे मुझे उमीद है कि इसके वारिष तुम ही हो मुझे यह कमरबंद अच्छा लगा है हजरित इब्राहिम अले इसलाम की कमीजों यह कमरबंद मेरे पास अमानत थी कमीज मैंने भाई को देदी यह कमरबंद फिलाज तुमारे पास है इससे कहीं गुम ना कर देना मैं डरता हूँ कि कोई इस कमरबंद को देखकर नाराज ना हो जाए मसलन कौन? मसलन मेरे भाई इसके तुम फिकर मत करो चलो जल्दी करो हमें तुमारे बाबा की दर्स में पहुचना है चलो हसद यानि वो नेमत और दौलत और मकाम और मनजलत जो किसी बंदे को अता हुई है उसकी नाबूदी की आरजू करना हसद यानि किसी के पास किसी निमत के होने को बरदाश्ट ना करना हसद यानि दूसरों की काम्याबी और खुशकिसमती को बरदाश्ट ना करना और दूसरों की फुक्र तंगदस्ती का खौईश मंद होना अब तुम में से कोई बताए के हसद किसे कहते हैं वो कमरबन जो यूसुफ ने बांदा हुआ है वो तो इसाप नभी का है फायका ने यूसुफ को क्यों दिया मेरा ख्याल है ये तो आने वाले पेगंबर के हवारे क्या जाना जाएए था यानि हासिद का दिन नहीं चाता कि लोगों के पास कोई नेमत हो शाबाश हासिद वही होता है जो तुमने कहा हासिद हमेशा दूसरों की चीज़ों को देखकर गमगीन और रंजीदा होता है देख रहे हो हाब मानवी और इल्मी चीज़ यहाँ दिखावा और मीठी मीठी बाते करता है हाब मादी और माल और मताए दुनिया हो हासिद से बचने का क्या तरीखा है ये कौन बता सकता है इसका जवाब यूसद को नहीं आएगा मेरे प्यारी यूसफ क्या तुम्हारे जहन में कुछ नहीं आ रहा बाबा क्या हासिद को मालूम है कि इस दुनिया को एक ना एक दिन खत्म होना है शाबाश बेटा शाबाश जवाब यही है जो तुम ने दिया हासिद को चाहिए कि जान ले कि दुनिया किसी के साथ वफा नहीं करती हासिद को ना दुनिया की नेमते में यसर आती है ना आखिरत के इनाम हासिद अपने हसिद की वज़ा से दुनों जहां की नेमतों से महरूम रहता है और उसे कुछ हासिद नहीं होता ना हासिद ना मैसूद कोई भी इस दारे फानी में बाकी रहने वाला नहीं अगर हासिद ये जान ले तो अपनी दुनिया को हसद और तंग नजरी की वज़ा से जहन्नु में तबदील न करे एक बिन मा के बच्चे से महबबत करना फितरी बात है क्या जिनकी माएं जिन्दा हों उनसे महबबत ना करना भी फितरी बात है यानि जिनकी माएं हों उन्हें महबबत की जरूरत नहीं होती एक तरफ तो फुपो उसे नएने कपड़े पहनाती हैं और उसे सजाती सवारती है दूसी तरफ माँ उसे जानों पर बिठाती है और बहतरीन खाने देती है हमारे सामने उसकी इफाज़त जायर करते है लेकिन बाबा उसे हम सबसे ज्यादा चाते हैं हाँ बिलकुल वैसे आपस की बात हैं हमारा भाई यूसफ है ही इतना समयधार और शीरी जबान उसका मासून चेरा वाकियतन चाहे जाने के काबिल है हम सब ही अपने भाई यूसफ को चाते हैं लेकिन गलती तो हमारे वालदین की है ना वो क्यों यूसफ से हम सबसे ज्यादा प्यार करते है तुमने हमारे दादा इसाफ का कमर बन और बाजू बन देखा जो यूसफ ने बांदा हुआ था बना कैरिती की अंबिया की मिरास है और बात में आनवाले पेखंबर को मिलनी चाहिए तो फिर फुपो फायखा ने वो यूसफ को क्यों दिया ये तो फुपो से भी पूछा जा सकता है वक्त गुरूब जब गल्ला वापस लेकर चलेंगे तो फिर फुपो के पास चलेंगे बाईयो पत्थर चलो आजमा के देखते हैं में तुम सब कोहरा दूँगा ये लो, यहोदा शुछ लिए ये वहोधा ने फिर वही शुरूगए जो जीतेगा वही बाबा का स्मेनगे चलो शाबाज गोड़ लगा जो जीतेगा वही बाबा का जानशीन Dewगा शाबाज भोड़ लगा आप बाते, आप तुम को जीज़ गरो तु मुठाओ शाबस, शाब शाबस, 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 शाबस कर तुम लोगं को शायद अच्छा ना लगी क्यों वहां ऐसा क्या हो रहा है चलो देखते हैं ये कौन सा मुश्किल काम है आज आज़ो देखा बाबा यूसुप को हम सब से जादा कितना चाते हैं यहुदा फजूल बाते मत करो जब हम छोटे थे तो बाबा के जानों पर इसी तरह बैठते थे और वो इसी तरह मुवबत करते थे बलहा और जुल्फा इसी लिए कह रहे थी कि फुपो फाइका के पास यूही अचानक मत जाना अजूल बाते मत करो मैं तो जा रहा हूँ यही रुको बेटा सलाम बाबा सलाम बाबा सलाम मेरे बच्चों सलाम खांदान याकूब के मर्दों जीते रहो मेरे बच्चों तुम लोग कब लगते बस अभी अभी बेडों को बाड़े में छोड़ा और यहां आ गये ताके ताके क्या हम आई हैं ताके फाइका फुपो से कुछ बाते कर सके हाँ बोलो सुन रही हूँ फुपो यह कमर्बन हमारे दादा इसाख नभी का है न हाँ ऐसा ही है लेकिन यूसुफ के लिए सिफ एक खिलो ना है मैंने सोचा कि यूसुफ इसम मज़ूल होकर अपनी मा के घंग को भोल जाए लेकिन बिलहा कह रही थी कि यह कमर्बन गुदिश्टा नभी की मिरास है और इसे बाद में आने वाले नभी को मिनना है बिसाख नभी के बाद मैं नभी हूँ यह कमर्बन मेरे लिए बाबा की मिरास और यूसुफ के लिए एक खेलने और मश्कूल रहने का वसीला है बला और जुल्फा जब तक राहिल जिन्दा थी उससे असद करती थी अब जब कि वो नहीं रही तो उसके बच्चों से असद करती है उनकी बात पर कान मा धारा करो बाबा यहुदा कह रहा था कि आप यूसुफ को हमसे ज्यादा चाते हैं ऐसा नहीं है लेकिन आज आप यूसुफ से मिलने आएं उसे अपने जानू पर बिठाय हुआ था तुम लोगों को भी बच्च्पन में अपने जानू पर बिठाता था अगर तुम लोग भी मुझसे दूर होते तो तुम्हें भी देखने के लिए आता मैं तुम सब को चाहता हूँ मैं मजीर ऐसी बाते सुनना नहीं चाहता हूँ चलो चलो मैं तुम लोगों को घर के मर्द और अपना दस्तो बाजू समझता हूँ और एक तुम लोगों के एक छोटे से कब्जोर बच्चे से बराबरी करते हो खुदा हाफिस में फाय का पुपो बाबा से कहिए कि वो मुझसे मुझसे मौबत ना किया करें क्यों बेटा इसलिए कि मेरे भाई नराज होते है मेरी जान तुम्हें मा की वापट तो मिली नहीं क्या आपकी वापट से भी महरूम रहना चाहते हो यूसर यूसर क्या करें वापट नहीं ... हाई, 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 ङर्कारोग अजिए हाई, हाई, जो धिए झाल झाल यूसुफ अराप से जाँ आजा मेट है कि अराप से जाँ रख समने है कि औरी शराप से जाँ झाल जल्दी करो जाओ, छुप जाओ, छुप जाओ, छुप जाओ, सब लोग छुप गए, मैं बीस तक गिंती हूँ जाओ दुम्डोने लेकिन अभी तक यूसुफ को नहीं ढूंदा यूसुफ पता नहीं यूसुफ कहा चला गया यूसुफ यूसुफ खेल खतम हो गया बहार आ जाओ यूसुफ कहा हो तुम यूसुफ कहा हो तुम यूसुफ कहा चला गया है मिल ही नहीं रहा कहीं जट पर तो नहीं है साय का पुपो और बिसमा के पास तो नहीं गया तुम रख नीचे रूंडो यूसुफ विश्मा युसुफ को तो नहीं देखा नहीं यहां तो नहीं आया क्यों क्या हुआ युसुफ गुम हो गया है यहां तो नहीं आया है क्या हुआ युसुफ गुम हो गया है गुम हो गया तुम कहा थे जग गुम हो गया च्या वो तुबारे साथ नहीं खेल रहा था वो वो मेरे भाई के अबानत है। आओ देखाओ, कहा खेल रहे थे जब कुम हुआ। योसफ, योसफ, पुपकी जान कहा हो। योसफ, कहा हो। योसफ, कहा हो। योसफ योसफ, योसफ, जाइँ बर्दो नहीं है। योसफ, योसफ, कहा हो। योसफ, योसफ, योसफ अज़ गन्वर यढ़न यप्रूवी है उन्वर्द glad वध्रूज बुट राओव ऑर झाफो ! कैन्वर्द गड़ोगो wires segregation wrap झाल झाल